पानी में डूब रहा है दल दियाओ बचाओ इसे दल दियाओ सुलो सुलो कोई पानी में डूब रहा है बचाओ इसे बच्चा पानी में गरिया पता नहीं किसकी ओलाद है जाकर बच्चा कालू राम यह तो बिल्कुल भी गहरा नहीं है क्या होगे तुझे पाकल होगे है क्या पानी में उल्टा होकर छलग लगा रहे है वह सब छोड़ो पर तुम तो बच्चे नहीं हो मैं तुझे बच्चा दिखता हूं इतनी बड़ी मुझे बच्चा की होती है क्या है तेरी उम्र के मेरे पोता-पोती है मैं उनको गोंद में लगता हूं समय क्या है आध्याद मी किस ने कहां कि बच्चा डूब रहा है तुए ना तुम भाग मत तुझे छोड़ो ना नी शाले रुक रुक जा रुक जा तेरी ऐसी कि तैसी रुक रुक कहां भाग रहा है क्या हुआ मामा जी अब थोड़ा हल के से करना चींट तू धक्का मार रहा है प्यार आगया था ना इसलिए थोड़ा सोर से टक्रा गया यह प्यार था तो फिर तेरी इस मार से तो मेरा सीरी घुम जाएगा वह याद दिला तिया तेर चक्राने की दवा है मेरे पास मामा कितनी प्यारी चीज़ को इतनी चोटी सी बोतल में छिपा रखा है यह मेरी लिए आप अपने हाथ से डाल लीजे ना अपने में कोई गलती नहीं होगे तुम्हारा कहना तो ठीक है क्या कर रहा है इतना कम पानी डालेगा कलेजा जल जाएगा अब देखो मैं कैसे मिक्स करता हूं यह ऐसे इस तरह मिलाने से तो कलेजा रहे गए नहीं हाँ यह देखो इस तरह मिलाने से तो कलेजा रहे गए नहीं देशों में लोग इसी तरह पीते हैं हमारे लोग ही पाग लोगी तरह पानी मिलाते हैं ले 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 चल पिवी चीर्ष थोड़ा पानी डालो इस ना डालता हो है shorts किल दोनों को यहां से भगा हो बहुत मुसिबत हो यह जब भीह से भगा हो नहीं हम तो कहन निए दिक कहा हैं हम लोग थंग आगे इंसे पासटी पढ़े तुम्हें दूसरी दुकान देखनी पड़ेगी जहां तो ऐसे रहे जैसे दूसरे गाउं जा रहे कुछ भी हो दोबारा यहीं आना होगा है बागल कहीं के मामा की सब तो चले गए लेकर नेक अभी तक भैठा हुआ है अरे छोड़ो भांजे होगा कोई नहीं मामा है अगर ब कौन से गाउंका है नाम क्या है नाम क्या है कोई भी नाम उतिर को प्रूल क्या हूं उसके बात वाला नेक्स्ट यहां किस लिए आया है पर वाधों क्या reports करो तो कई भी चला जबने कुझा छोड़ने वाला नहीं हूँ भाग रहा है तू मेरे भांजे के सवालों का उल्टा सिधा जवाब देकर भाग रहा है तूँ है तेरी क्या आलोद होती है अभी देखना भांजे यह बताओ किसके हाथ पर काटे या इसको जान से मार दे बोलो भांजे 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 कहां चला गया अभी तक तो यहीं था अभी कहां चला गया लगता है भाग गया अब इसके साथ मैंने अकेले फंगा ले लिया है और मेरा भांजा है कि मुझे बीच में छोड़कर भाग क्या इसके साथ सुलाह करने तो तब ही बच सकते हैं कमीज कब उतारी कमीज को शोड़ो यह बढ़ा तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हैं तुम्हें भागता हुआ देखा तो मेरी पीच्छा हो इसलिए मैं भी आ गया मैं भागूँगा तुम भागगा ऐसी बात नहीं है मैंने सुचा की दोड़ में मैं तुम से आगे निकल जाओंगा तुम रुख गए तो मुझे भी रुखना पड़ा अब करना क्या है भाई दोनों ने दोड़ लगाई तुम भी दोड़े मैं भी दोड़ा और क्या खेल खेल नहीं हुआ है यह सीटी क्यों बजा रहा है अरे यह कर नहीं भाग सकता है भगवाद बच जाले हुआ है क्या देख रहा हूं उठाओ इसको लेकर जाओ अरे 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 मैं तुम लोग का उत्सां समझ सकता हूं मुझे पूरा का पूरा धो दिया रे करते हो दुकान पर बार बार आऊंगा कोई भी गलती करेगा तो माट तुझे पड़ेगी चलो एक्सक्यूज में कोई भी गलती करे तो हाँ कमिने ओके मेरा शक दूर हो गया अब तुम जा सकते हो चलो दोस्तों हाँ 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 सीकंदर के सैनिकों की तरह जा रहे हैं ते छुरुए दुनिया जीटेंगे प्वांजे मैं तुम से शराब निकालो पिएंगे नहीं मामा करें आज के बाद मैं शराब नहीं पिएंगा जहीं तकम आप हुआ मेरे का शहता अपमान हुआ है वह भीगल कल्कोल अच्छा नहीं लगने आज ऑसा होना चाहिए इसका मतलब आज की बद नहीं पीएंगे नहीं पीएंगे दो चाय ले करा क्या कहां उधर देख भांजे तुने जैसे चाय का जिन्दा आदमी मुर्ती बन गया एक बात समझे अगर हमें शराब रोकनी है तो पहले नोटिस लगानी होगी फिर पोस्टर लगाने होंगे उसके बाद सिनेमा में स्लाइड दिखानी होगी उसे एक महीने पहले माइक लेकर गाव गाव में ये बताना होगा कि हम शराब पीना छोड़ने वाले हैं इतना ही नहीं शराब बंद करने के लिए एक नियम है जैसे देड़ पीते हैं तो पहले उसे एक करना होगा पिर आधा करना होगा आधे का क्वाटर करना होगा क्वाटर को कटिंग मनाना होगा फिर उसके बाद बूंद बूंद करके पीना होगा समझे और उसके बाद खाली ग्लास में डालकर पानी पीना होगा ऐसे रोकी जाती है शराब अचानक रोको तो हाथ कापने लगेंगे हांकों से नींद गयाब हो जाएगी ऐसे शराब नहीं छोड़ सकते साधारन बात नहीं है बाबा कोई देख लो क्या कहा मैं छुप हो जाऊं मैं इतनी देर से अपनी भावनाओं को विक्त कर रहा हूं और तु एक ही मुझे छुप होने के लिए कह रहा है आप कि अधी हुँ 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 हुआ हु हु कि हु हु पतली पुत्र केसे जाने हैं? पहले चाय पीजीन नहीं थैंक्स एसा नहीं कहते हैं जो हमारे गाव में पहली बार आता है उसे चाय पिलाते हैं यह स्वागत का थरीक है लीजी ऐसी बात है यह तो बहुत अच्छी आदत है कल आपटी तो शराब देता पीने के लिए एक तो देर से आरी और कहरी अच्छी जियादत है बताओ पागल कहीं मैंने रास्ता पूचा था आपने बताया नहीं वैसे आपको अगले स्टॉप पर उतर ना था आप एक स्टॉप पहले उतर गई है कोई बात नहीं चस्ट पाकेबिल डिस्टेंस है औले थ्रेहार आज तक मेरे साथ अंग्रेजी की एबी मुझे से एंग यू गुड नेम रज्नी रज्नी आप तेरे मामा का कमाल डेख क्या चीज तेरा मामा यह कौन तर्व अच्छानक सामने आके ड़रा गया यह चाय के दुकान में शराप ही रहे है आपके गाव में सब आयसे ही करते हैं बिल्कुल नहीं हमारे गाव में ऐसा जरा उठिए जरा उठिए ना इस तरह शराब पीकर आप अपनी सहत क्यों खराब कर रहें तो बेटिया आज से कुछ की शाधी नहीं कर पाया इसी तुक्त के कारण मैं पीकर मर जाना रहा तो यह आप क्या क्या रहें अच्छा यह बताई हर दिन कितनी शराब पीते हैं अधि साथ लाख रुपए इन साथ लाख रुपयों से अब अपनी दोनों बेटियों की शादी बड़ी धूमधाम से कर सकती थे पीकर पैसा क्यों बरबाद कर रहें भगवान के लिए अब तो सुधर जाईए तुम कितनी अत्याद्वी हो आज तक किसी नहीं कोई बात नहीं नह करता हूं मैं तुम से बिटा ठीक है ठीक है ठीक है तुम्हें मेरी आंके खोजें तुम मेरे लिए भगवान हो मेरे लिए भगवान हो तो पूरा देश सुधर जाएगा यार फ्रेंट हीसा वेरी नाइस मैन हां इसे यह बहुत अच्छा आदमी समझ रही है पांतानी किसकी अब अच्छी तरह खाना खाकर उसे सुधार लीजेगा एक मिनिट मैं आपने शराबी को सुधार दिया यह रियली ग्रीट इससे पहले शराबियों का पीछा करता था यह याद अखना क्या का अरे तुम मेरी बात छोड़ो ना तुम अपना कंटीनिव करो भाई तबी आप याने दुना देखने में क्या रखा है अच्छा मैं चलती हूं सी यो बाई करें आथ अहां सुक्राइब सेङला था जड़ा है और का भे सिटार की एफना क्या रे दरखतें से यालन भाग रहे है experолет Works इसी लिए कहते हैं जवान लड़कों को छट पर नहीं सोने चाहिए तो कैसे लेटा था मैं सिधा लेटा था तो दिल खुला रहता है ऐसे में सपने तो आएंगे ना तो अब मैं क्या करूं मावा अरे भांजय जो मरी हुई चुड़ेले होती हो छट से छट पर छलागे बाद मेरी बहन कहा है मैं तो अपनी मा का इकलोता बेटा हूँ वहीं जिस सुभए आई थी चै की दुकान पर किसने रजनी क्या कहा रजनी वह मेरी बहन है जिस लड़की से मेरी शादी होगी वह तो आपकी बाहू होगी ना तो ने उससे शादी का फैसला भी कर लिया देखते ही से काम कर तू लटा लेट जा और उपर से तकिया रख ले सोजा आप सोजा आप देखता हूं कैसे आती है राक तकिया मुझे भी सोना है अब क्या हुआ अभी भी यहां से वहां भाग रही है महां से आई अरे यह लड़की ऐसा क्यों कर रही है अरे गांव आई मेला देखें अगली बस पकड़कर वापस आये दूसरों की छटों में क्यों खेल रही है अब उस लड़की को बिल्कुल याद मत करना सो गया सो गया ना वेरी गूट अब खरावाटे मतले मुझे भी सोना है सुभा लड़की को देखा और रात को सपने में भी आने लगी यह आज कल के जवान लड़के अब क्या हो गया यार अब गाल पे बार-बार चुम्बा दे रही है मामा तेरे साथ यहां च्छत से छलाक लगा दूँ भांजे ए भांजे क्या हुआ यह डायरी खोलकर उपर नारियल के पेल को क्यों देख रहा है क्या बात है कोई हिसाब चुट गया क्या नहीं मामा मेरे खयालों में हमेशा वही गूमती रहती है उसी के सपने आते रहते हैं तो क्या हुआ इसलिए मैंने मन की फेलिंग को एक सफेद कागज पर कविता की रूप में लिखकर उसे लाव लेटर देने की सोच रहा हूं मामा तो लिखना मना कौन के ए मुझे लिखने क मेरे टेलेंट के लिए कविता क्या कहानी भी लिख दूँगा बस सोच रहा था रूट बदल जाएगा कविता लिखनी है ना हाँ मामा आपके लिए जो लोटे में चार्ज भर कर लाया था वो आपने पी ली तो तो तीन बार पी है मैंने तीन बार पी है कह रहा हूं मैंने आपसे चार्ज पीने के लिए जब पी करा गए क्या अब बक्वास कर रहा है ले खुदी लिखता हूं ये पुराने जमाने का नाम है कुछ नया लिखी न मामा पुराना हो गया पर मेरे लिए तो ये पुराना नहीं हुआ है मुझसे लेटर लिखने के लिए कह रहा है मैं कैसे लिखू भांजे यह यह तेन पंक्तिया लिखी है जरा पढ़ कर देख लो इसे सुने को काट कर निकाला है हां ऐसे क्या देख रहे हो पढ़ो ना प्रेम का हार बनाया है पढ़ने में क्यों शक कर रहा है मैं पढ़के सुनाता हूं देख सुनना ध्यान से खाली सोना धर्ती से निकाला पर पापरी यह क्या पहली लाइन पे नारियल नीचे गिर गया थोड़ा और आगे गीरा होता तो दिमाग खराब हो जाता अप्यार के रस निकाल कर बोतल में ड पूरा नारियल गिर गया अब तुम भी किरने वाले हो मामा और क्या कवीता लिखने के लिए कहा तो फिल्मी गीत लिख दिया क्या का फिल्मी गीत तभी देखो मेरी किताब कहा गायाब हो गई बस कीजिए आप कुछ मत लिखिए जो मैं कहता हूं वह चुट चाप लिखते अहां चेह नंबर मकान यही घर है दर्वाजा बंद है घर में कोई नहीं है क्या अलो अलो अरे कोई है की नहीं अरे खुला है दर्वाजा तब तो घुच जाना चाहिए अरे तो पुरा घर खाली है इस घर में कोई रहता भी है की नहीं मेरी बीवी के लिए तू मेरी बीवी को लव लेटर नहीं हों। अरे भाया भाया मैं आपकी पत्नी को देने क्लादी आता जल्दवाजी मेंना यह मूचक्र खुट पोलता है आज मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा मैं इस बार अपनी बीवी को मिश नहीं करूंगा इस बार भीशली बार मिश किया था क्या इसके पहले मेरी दो पत अरे भांजे, लड़की वालों ने बहुत बड़ा होटल बुग किया है ना, हम लोग का इस्टेंडर्ड ही है ममा, लोग बहुत राजा महाराजा है ना, आ तेरा फोन निकाल, तू फोन लगा के उससे बात कर, तब तक मैं आता हूं कुछ खांका, चलना, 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 चलना आपने रूम बुक्की है ना सर, हाँ तो, रूम से ही ओडर कर दीजे, आपको इडली वही मिल जाएगी सर, हम होटल में है ना, गल्ले में खड़ो होकर मांग रहा हूं, चुप चाप दे कर, पैसे लेकर जाना, तो घमंड आ जाता है, ऐसे घमंड नहीं करना चीए, यार त क्या देख रहा है, तुम आवी तक यहां खड़े हो, जाकर लेकर आओ, एक्सक्यूज में सर, हाँ जी, एनी प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम नहीं है, तो इटली वड़ा मांगा तो कह रहा है कि रूम में ओर्डर कीजे, यहां लाकर नहीं दूगा, इकनी सी बात है, सर को अंदर ले जाका घरमा घरम दो, जा जा जा, आप बात समझ में आई ना, जा जा तु भी जा, आई, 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 सर, देखा, उची आउज में बात करो, तब काम होता है, क्या बात है, आप तो यहां भी किंग कोंग है, यहां, चलो, ठंग्यू जाएगी आई, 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 हला मत कर, हला मत कर, देख, मैं कैसे चल रहा हूं, बड़ा होटल है, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, हम लोग मारका है, मुझे तो इन सब चीजों की आदत पड़ गई है, याद रखना, नमस्ते, थैंक यू, बांचे, मामा, तुम तो अकेले अंदर ग देखने के लिए आता था, तो ऐसा है कि कुछ भी करना तो शादी के बाद करना, वो अरना तुमारा काब कमाम है, मेरी पहले से हालत कराब है, मैं क्यों इसको ग्यान दे रहा हूं, ने, बाबाजी बजात कर रहा है, चलो हम चलते, अच्छा ये पताईए, शादी कहा है, श बिजनेस, वो गाउं में मेरी दस सूटी मिल है, पांच गत्ते की मिल है, और साथ-ाथ राइस मिल है, इतना ही नहीं, शादी में पूरा देड करोर रुपे खज करना है, अब क्या कहा है, सर्क देड करोर, क्या है बे, आपने गाउं में सारी भैसों को ऐसे ही छोड कर आ गय वो क्या है काउ में मीनी बाइसेंग जो है, वो मिसिंग हो गई है, तो मुझे उसे ढून के आना पड़ेगा, यू वेटिंग है, इंदा रहा कर मीने, शाले बताता हूं तुझे, डेख मैं उस लड़की को टूटी फूटी इंगलिस बोलके पता के शादी करके गाउं ले जाना चाहता था और तू आके बता दिया कि मैं भेंच चाहता हूं जाला मेरी जिंदगी खराब का यह कहां चाली गई कौन से कमरे यह तो पूछना ही भूल गया राइट कोई बात नहीं मैं सभी दर्वाजे खट-खट आक रखे देखूंगा मिली जाएगी मामा क्या है यह सब क्या कर रहे है इतने बड़े हो गया शरम नहीं आती इसमें बड़े चोटे जोटे की बात कहां से तुम्हारे मामा कहां से आ गए तुम्हारी मामी है यार मेरी मामी तेरी मामी हुई ना लवर हाँ ठीक है पर सुनलो यह सब ठीक नहीं कर रहे लेकिन पहले मेरे भाई के चलिए डॉलिंग हम अपने रूम में चलते हैं अकेले का मतलब नहीं समझता पीछे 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 क्यों आ रहा है तू चल जाए यहां से अजया बोला रहा है हुँ तुम्हें जी से बुला है तुम उसके पास जाओ मुझे जो बला है मैं उसके पास जाओ तुझे किसने बुला है तेरी मामी लड़कियों को ठाकर मेरी मामी मनाने चला जर्जा नहीं तो पच्छता आएगा यह मू और मसूर की दाल तो मुझे सुन्दा रड़की मिल गई न आप पड़ गई तो मैं क्या कर सकता हूं तुम है किस ने मारा किस ने मारा मुझे मामा तो मामी के बास क्या था न तो तुम्हारे बालों की आलत कैसे होगही किसी ने मेरे बालों मेरे देखि एज और qh कि ए्पटाई की कि करहा हूँ तटे देखता हूँ कोई नहीं । मैं जो कह रहा हूं तू भी वही कह रहा है मामा वह सकता है जैसे तो मेरी मामी बनाने के चक्कर में हो उसका पहले से कोई आशिक हो और आप रोडा बन रहे हो मुझे लगते हैं अपनी माशूका से दूर रखने के लिए उसी ने आपके मुँपर कपडा रखकर आपकी धुला नहीं भांजे मैं उसे नहीं भूल सकता यह मुझसे नहीं होगा अच्छा यह बात है मामा तो तुम एक काम बोला आज के बाद उसके कमरे में दरवाजी से मत जाना पीछे की खिड़की से रस्सी लटका कर उसे पकड़ कमरे में जाना हाँ बिल्कुल सही कहा बांजे तुमने बिल्कुल सही कहा मैं जाता हूं मैं अभी जाता हूं हालो हां сб मैं हेडली बोल रहा हूं कल है उसका काम तमाम कर देता लेकिन एक छोटी से गल्ती हो गई इसलिए वह बच गया कल उसके शादी है मैं उसके शादी किसी भी कीमत पर नहीं होने दूगा मैं नहीं जानता तुम क्या करोगे उसको खतम करके मुझे फोन करना हाँ अब यह रस्षी तयार है अब नीचे उतरूंगा लोग प्यार के लिए ताज मेल बनाते हैं मैं चादर की रस्षी बनाकर उतर नहीं सकता उतरूंगा यही मेरे प्यार की परिक्षा है हाँ लंबाई तो ठीक होगी ना हाँ भगवान मेरी रक्षा करना कौन सा कमरा होगा यह तो नहीं है यह तो मेरे भांजे का कमरा है चलो ठीक है धोंगी साथू ध्यान करने की मुद्रा तो देखो कमीने की हुआ है तो यह जाल रहा है यह क्या जल रहा है और किस डे कपड़ में आख लगाई और अ अरे एक आपनी हवा में लटक रहा है ऐसे में कोई मजाग करता है क्या हो तो अच्छा हुआ कि पानी में गिरने की वज़े से बच गया नहीं तो मेरा तो कल्चू मरी बन जाता है किया इस्ति रहा हुआ है किसी तरह बाश्य तक तो पहुँच गई और अब कभी न कभी शाधी भी होगी लोग यह सुहाग राप सुहागराज्यों के बारे में बताएं ना मामा यह क्या बांजी तुम्हें इत्ना भी नहीं सीन देखें हैं तुस्हीं यह भी नहीं पताता सबसे पहले सुहाग रात के कमरे में तुम अकेले बैठे हो मैं पास रखी टेबल में खाली में सेव अंगूर मिठाई सब भरे रखे होंगे समझ या उन्हें देखते ही खाकर थाली धोकर मत रख देना अगर तुमारा मन न लगे तो आसपास फूल सजे होंगे उस फूलों को बंदों की तरह तोड़ तोड़ के यहां वहां मत ठेकना ठीक है कुछ देर बाद कुछ लड़कियां तुम्हारी दूलन के हाथ में दूद देकर अंदर ठकेल देंगे वो शर्मा के लोटे के साथ तेरे पास खड़ी होगी मौके का फाइदा उठाकर काम तमाम मत कर देना मखहलाए तो पुलिस केस हो जाएगा पुलिस केस अधिदी के बाद अपनी भीवी के पास जाना गुनााah है क्या मामा दिर भी वह एक महीला तो है न यार को कैसे पता हो अलुवा खा लेगी ये बात तो मेरी समझे भी नहीं आई सुहाग रात में एक ऐसी चीज़ा जो खतम हो जाती है हलुवा खाने के बाद वो अपने हाथ में दूद लेकर तुम्हें देगी उसके हाथ से लेकर दूद आकाश में देखते हुए पूरा मत पी जा इसका मतलब अभी तक हम लोग बैठे ही नहीं थे देख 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 इतनी जल्दवाजी ठीक नहीं है तुझे थोड़ा धीरच रखना होगा भाणजे पास में बैठ कर कोई कवीता या फिर कोई सुन्दर सा गाना सुना और अकर नहीं आता हो तो फॉरन लाइट बन कर देख और उसके बाद विजली विवाग में फोल समाशता है यार लाइट बन करने के बाद अपने आप हो जाता है जो होना होता है इसको बताते बताते मुझे पसीना आने लगा अब कुछ भी करके कुछी शिक ले इतना काफी है मामा आपने मेरे तो फिर मैं क्या करूं अपको खुछ करने की ज़रूरत नहीं है अब काले हैं लेकिन दिलबाले हैं इसलिए मैंने तुम्हें भी होगा था निखर मेरा मतलए तुम्हें तुम्हें अच्छा एक बात तो बताओ तुम्हें अतना पासीदा क्या रहा है वह क्या इना इस फर्सं टाइम Kalau ये लेकिन फिर भी टोमास करते समय इस तरह पसीना नहीं आना चाहिए पसीना नहीं आना चाहिए कैंट एक जाए मामा मामा ये क्या आखे और मुँ दोनों खुले हुए आखे रुआ क्या है इनको देखता हूं कहीं मरमरा तो नहीं गए क्या हुआ इसने बताइए वह क्या है मुझे ना पसीना पसीना इसलिए मेरा पसीना प्रोषनी के लिए उसने कुछ क्या मामा यह तो बेहोशी की दवा है अरे बापने कमान में खुला हुआ है अरे चल चल देख देखा गई अरे रुख्जा मैं आ रहा हूँ अरे जे वार चालते तो जाहे अपनी मामी का पोस्ट देखा कितनी सुन्दा लग रही ही ना मेरे मामा को बेकूब बनाकर हमारे कहने और जेवा लेकर भागना चाहती थी नाख तोड़ दूगा रोज रोज मुझे छोड़ कर मत जाओ मुझसे आदमियों जानते हो वह एक चोड़ है फिर भी उसके पीछे जा रहे हो तुमारा जो चुरा है तो वापस कर दिया पर मेरा चुरा है वह तो वापस देखिया तुमारा क्या चुरा है उसने मेरा दिल भांजे क्या कर मत जाओ मुझसे कहा हो ता मैं खुद तुम्हें जेवा दे देता चूरी करके क्यों पोरी बन गई अरो रुख जाओ रोज रोज मामा की आलत देके लगता है शादी करके बच्ची प्यदा करके वापस आएंगे